नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज आप लोगों के लिए थर्मोपैक का रिव्यू लेके आई हूँ। ये नैनीस कंपनी का है, बहुत ही अच्छा है और आप कोई सा भी फेशियल करो, या तो अरोमा का करो, ओ थ्री करो, पपाया करो, जो भी फेशियल आपकी स्किन पे सूट होता है वो फेशियल करो। उसके बाद इस पैक को यूज़ करना बहुत ही अच्छा है, हमारी स्किन को टाइटनिंग भी देगा, तो ये बहुत ही अच्छा है। और 20 प्लस वाले भी इसको यूज़ कर सकते हैं, 20 प्लस 35 तक एज वाले भी इसको यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा है। और मैं काफ़ी क्लाइंट को इस पर यूज़ कर रही हूँ। मैंने आज एक क्लाइंट पे यूज़ करा को बनाना है और ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट है। मार्केट में तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली इसका मानते हैं, मगर आप एक बार खरीद लेंगे तो घर में ही इसको यूज़ कर सकते हैं किसी भी फेशियल पे। इसको पट्टी है, ये इस टाइप की आती है, हमको चोट वगैरह लग जाती है उस टाइप की पट्टी आती है। इसमें इस टाइप से ये कॉटन वाली रहती है और यहाँ पे इस टाइप से इसमें छेद रहते हैं जिग जैग वाले। तो इसको आप पूरे फेस पे इस टाइप से कवर करेंगे। मैंने यहाँ पे पूरा वीडियो बनाया है उस टाइप से, क्योंकि ये छेद है ना तो ये हमारी स्किन में भी जाएगा। पूरा फेशियल अच्छे से करने के बाद पूरा एक जेल के लेयर लगानी है, उसके बाद इसको यूज़ करना है।
अब मैं थर्मोपैक बनाने की विधि बता रही हूँ। मैंने थर्मोपैक लिया है। अगर एक क्लाइंट है तो दो या तीन चम्मच आपको बड़ा वाला लेना है। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी मिला के एक लिक्विड फॉर्म बना लेना है। जैसे मैं लिक्विड बना रही हूँ उस टाइप से मैंने चम्मच हाथ से ही दो या तीन चम्मच ले लिया है, ये देखिए। और इसको बहुत जल्दी यूज़ करना रहता है और इसको बहुत जल्दी जल्दी करना रहता है, लम्स भी हटाना रहता है इसको फटाफट, नहीं तो ये हार्ड होने लग जाता है। अब जल्दी से इसको एक पतला सा फॉर्म बनाइए और देखिए मैं इस टाइप से फिर पूरे फेस पे इनके लगा रही हूँ। और मैंने मैंने जो नीचे आँख पे एक एलोवेरा जेल की पट्टी आती है वो रखी हुई है। आप चाहे आई मार्क्स बोलते हैं उसको, वो लगाए। आप चाहे तो कॉटन लगा सकते हैं, आलू को किसके लगा सकते हैं, किसी को डार्क सर्कल रहता है, ये इस टाइप से ड्राई होने लग जाता है और आपको नाक की जगह पे इस टाइप से काट के लगाना है। और जब ये पूरा ड्राई हो जाएगा ये अपने आप ही निकल जाएगा। ये देखिए इस टाइप से निकल जाता है, ये पूरा पील हो जाता है। और इसको हर मंथ यूज़ करेंगे तो आपकी रिंकल्स भी हटती चली जाएगी।